पन्युख्ट जोसे, लोकिते नियुक्त वतेश्यास्ट classic रेंसे है ... कि फैसले दीन कमिंद मेर्धेिया रहा से लगए कीईश्यास्यास्यास्यौतम। और अध्युक्त कली उपने, मोली प्सक्राइश्यास्यास्यास्य। कि चींटी कि तो नों कुंब का निरमान कर रहें हला है, और वो नों के लगकर रहता है, कि आप एसा निर्मान कर दो जिसमें 33 कोटी देउता सोता विराजमान हो जाए तो बहुत ध्यान देना महाराज का जो मुख होता है उस मुख पर भगवान विष्णू का स्थान होता है किसका स्थान है भगवान विष्णू का थोड़ा सा नीचे आओगे जहां से कलश का मुख दवा हुआ होता है वहां जगा भगवान स्वयम शिव की होती है किसकी जगा है भगवान शंकर की कलश का अगरभाग नीचे का भाग जहां से फेला हुआ होता है वहां ब्रह्मा का आ आपकर विराजमान किया होता है महाराज भगवान शंकर एटिस कोटी देउता को निमंतर न देकर उस कलश में राजमान कर दिया है कितना सुंदर लिखा है देवि भागवद के अंदर कि जहां कि कलश की स्थापना होती है उस जगहां पर किसी देवताओं को बुलाने की जरुवत नहीं होती 33 कोटी देवता उस जगहां पर सुताह विराजमान हो जाते स्वयम 33 कोटी देवत आशोयम मामे राजमान ना नो रात ड़े एकम से प्रारफ नहीं होते हैं प्रे अमावस्या की रातरी से प्रारं बुली आख विस्टर सिह ईमसीने प्रारा पता उसमें रात्री अगर जुडती है तो ये अमावस्या की रात्री से जुड़ना प्रारम होता है तब जाकर वो नव रात्री पून हो पाती है पित्र लोका में पित्र जैसे निवास होकर भी इंतजार करते हैं चार नौ रात्रे हैं तो चार ही श्राद हैं लोग करने वाले पूर्वज चले गए जो चाहे वो देव गथी में गए हो चाहे वो पित्र नुवास कर रहे हो। तो जितने भी पित्र लोक में निवास करने वाले पूरवज होते हैं वो भी ये विचार करते हैं कि हमारे घर के बंश द्वारा, हमारे बंश जो द्वारा कोई एसा सतकर्म हो जिससे हमारे जीवन की वित्रप्ती हो और हमें आनंद की अनुभूती हो। द्यान दीजिए गार आपको चत्री नव्रात्रे का इस्समण होगा पर जो असाहड में और माद में जो नव्रात्रे पड़ते हैं इसका इक आनंद ही दूसरा रहता है वस इतना जरूर होता है कि दुनिया के लोग वो जो जो नव्रात्रे होते हैं उसमें कलश की स्थापना भी करते हैं देवी का पूजन भी करते हैं अर्चना भी करते हैं मंदिलों में बीड़ भी रती है और वो प्रेम से माता का जगरता वग्र सब होता है यह जो नौरात्रे इनका लोगों को इस्मृन नहीं था वो तो दीरे-दीरे यह टीवी चेनल के म अलग-अलग सुक के हैं और अलग-अलग आनंद के हैं आपके घर में पित्र दोश है आपको ऐसा महसूस होता है तो किसी भी नवरात्री के पहले जो मवस्या परती है जिस दिन आप मवस्या रहे उस दिन चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजिए जोटा स शुमाहपुरान की कथा करती है अगर मान लो पित्र आपको कष्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीप दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको इसा लगता है कि पित्रों का दोश है तो वो पित्र दोश देवी ये जो आप करेंगे ये कप कर रहे हैं अ रुवन का अश्रीवार्ट जो पराप्त होता है तो घर में से पित्रडोष समापत होकर लच्छमी की भूली काराम हो जाते हैं तारे में सिद्वत आजाए और नौरात्रे में भी देवी की अराधना का किस्मरण का सुख है जोत का विदान है जिसके यहाँ दिए अकंड जलाया जाता है अगर वो दिये की लोग दिये की बादी। एकन दिशा की होती है तो इसके घरमें साल वर में एक घात जरूर वो जो दिया अखंड जलता है उसकी बाती का मुख दक्षन नहीं होना स्थिल्ट ये वो संपधा की विर्धी करती है पाश्यं की उर मुख करकर जोट लगाई जाती है महाराज वो बेभाव को देती है और उत्तर की ओर जो मुकर कर जोत जलाई जाती है उत्तर की ओर जोत का मुकर एता है वो आयू की ब्रद्धी तरती है घर में अकाल मोद को रोकती है दक्षिन की ओर जोत ना लगाए अगर आपको लगाना है पूरम की लगा है परशिम की लगा या उत्तर की लगा और जितने दिन महाराणी जगदंबा जगधात्री दुर्गा भवा चेत्र नौरात्रे में शर्दी नौरात्रे में असारी नौरात्रे में आधिक आधिक पोश्च नौरात्रे में हम जगदंबा की जब स्थापना करते या हम नूतन घर का प्रविश्च करते हैं या गणेजी की स्थापना करते हैं या कोई दुकान को प्रविश्च करते हैं या कोई शुब कारे करने के लिए अगरने होते हैं तो हम कलश की स्थापना क्यों करते हैं क्लश के अंदर आखीर सक्या विराजमनहें कि 53 कउटी देवता उपसद के अंधरでंदर कर वेड़े जाते हैं आपको यग्ये करने जा रहे हो। आपको फूति कुरान करने जा रहे हो। आपको यह अच्छा वेपर करने जा रहे हो। तो ब्राह्मन देवता कर देए खलशी स्थापना होगी जोबह यात्रा निकलेगी कलक यात्रा ही विराजमान होगा उस कुंब की उस गड की महत्वता कहां से परगठ है . शियू महा पूरान की कतागुह good उसके लिए सिद्ध में एक इस्ठाशन के जाते हैं जहां पर शंकर विराजमान है और शंकर के परवती निर्मान करकर देता हूं कि पहले नवरात्रे से लेकर नोमी ठिथी-टत जितने दिन देवी के होते हैं पर देएक दिन में आप किसी भी दिन कन्याओं का भोजन करा सकते हो पहली रात्री से लेकर पहला दिन से लेकर पर नवे दिन तो सुबरे पूजन करके यग्य करके अनुठान करके देवी को भी सब्जन कर दिया फिर नौ रात्री की पूर्ण कैसे हो नौ रात्री की पूर्णता होती है और 9 के दिन जाता है क्वा चास्त्र कॉना को भोझंGU जब कराई ए कि अब उसको भूख लगी हो और एसों को कराई है जिसको जरुवत पड़ रही है